जय हिंद साथियों, गौमूत्र is the best media of clean the body, blood and mind. इसका मतलब यही है कि आप, हम इस समय जो भी भोजन कर रहे हैं, उसमें पौष्टिकता तो नहीं है, ऊपर से ग्रोमोर नाइरिया, ग्रोमोर नाइट्रेट, यूरिया, फॉस्फेट, ये सारा कुछ डाल के, हार्मोन डाल के जो सब्जियाँ, जो फल, जो चावल हम लोग खा रहे हैं, उसमें बॉडी टॉक्सिन्स जमा होते, बॉडी में टॉक्सिन्स जमा होते जा रहे हैं, वो क्लीन नहीं हो पा रहा है। इस वजह से कई सारे तेल जो कि पामोलिन वगैरह हम लोग खाते हैं, खा रहे हैं, उसमें से हमारे शरीर में टॉक्सिन्स जमा होते जा रहे हैं और इस वजह से कई कई सारी बीमारियाँ निकलती जा रही है। और इसका एलोपैथी में कंप्लीट सलूशन तो नहीं है, आप लोग जानते ही हैं। आयुर्वेदिक में कुछ कुछ है, पंचगव्य में कुछ कुछ है सलूशन। तो हमें क्या है, इस गौमूत्र का अगर हम पान करते हैं तो हमें हमारे बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स हैं वो आ, मतलब धीरे धीरे मतलब निकलते जाएँगे और हमारे बॉडी प्यूरिफिकेशन होते जाएगा और हमारे सारे बीमारियाँ दूर होंगे। गौमूत्र में आप गूगल कर लीजिएगा कितने सारे विटामिन्स मिनरल्स हैं, कितने सारे विटामिन हैं, कितने सारे क्या है, वो आपको पता चल ही जाएगा। दूसरा बात ये है, अगर ये गौमूत्र का अर्क है, इसका अगर हम परीक्षण करने जाएं तो एक तरीका अपना सकते हैं। गौमूत्र का अर्क लें और हम जो कहीं पे घाव हो गया हो और उसको साफ़ करने के लिए डॉक्टर एक हमें बेटाडिन बोला जाता है, वो केमिकल हमें हमारे घाव को साफ़ करने में काम आता है। और उसको अगर लेते हैं और थोड़ा सा एक एक कांच का गिलास और सादा पानी और उसमें थोड़ा सा चावल, एक कांच के गिलास लें, उसमें हम पानी आधा गिलास पानी डाल दें और ऊपर से अरवा चावल हम उसमें थोड़ा सा डाल दें। उसके बाद आ, क्या करना है, आ, जैसे हम समझ लें ये जो गिलास है वो हमारे शरीर है, पेट है, और ऊपर से हम जो पानी पी रहे हैं वो पानी उसमें डाल दिए और चावल जो खा रहे हैं उसमें हम गिलास में पानी में डाल दिए। उसके बाद हमें क्या करना है, बेटाडिन जो होता है लिक्विड, उसको लेना है और दो चार बूंद उस पानी में, उस चावल में, उस गिलास में डाल देना है। उससे क्या होगा, वो गिलास में जो पानी है वो बिल्कुल ही रेड कलर हो जाएगा और जो चावल है वो भी बिल्कुल रेड कलर हो जाएगा। इसका मतलब ये है, बेटाडिन जो जहर है वो, वो जहर वो हम चावल के माध्यम से, सब्जी के माध्यम से, फल के माध्यम से, चाउमीन के माध्यम से, बिस्कुट, बर्गर, आलू चॉप, बोरा, सिंगड़ा, ये सब खा के हमारे अंदर डाल रहे हैं।
तो वो जो वो क्या होता है, सारा चीज़ तो निकल नहीं पाता है, कुछ चीज़ें हमारे बॉडी में रह जाते हैं, उसको निकाल नहीं पाते हैं। तो उसमें क्या होगा, धीरे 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 करके वो हमारे बॉडी में चारों ओर एक अलग से पदार्थों का जमा हो होने के वजह से हमें गैस्ट्रिक से लेके अर्थराइटिस से लेके हर तरह का समस्या हमारे बॉडी में शुरू हो जाते हैं। कमर दर्द से लेके पेट दर्द से लेके सिर दर्द सारा कुछ निकल होने लगते हैं। तो उसमें क्या करना है, जो हम कांच का गिलास में पानी और अरवा चावल डाले हैं, उसमें दो चार बूंद हम जो जहर डाले हैं बेटाडीन, और उसमें कलर जो लाल हो गया है, उसमें अगर हम गोमूत्र का एक ठेपी, ये जो ठेपी देख रहे हैं ऊपर ये ठेपी है, इस ठेपी से यहाँ पे लिखा गया है कि बड़े इसमें इसमें लिखा है adult ten M L empty stomach with plain water in morning और one M L to five M L with plain water in morning, यह है चाइल्ड के लिए। तो इस तरह से हम अगर दस एम एल उस कांच का गिलास में डालते हैं तो आप यकीन नहीं करेंगे दोस्तों कि वो जो पानी है बिल्कुल ही धीरे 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 नॉर्मल जैसे नॉर्मल पानी के जो कलर है उसमें आ जाता है और चावल का जो नॉर्मल कलर होता है उसमें आ जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट ये आ, मैं आ, हम लोग रिसर्च करके देखें, हम लोग उसको एग्जाम्पल तौर पे हम लोग उसको करके देखे हैं। जैसे ही वो पानी में गोमूत्र का अर्क डाला जाता है तो वो धीरे धीरे वो अपने कलर में आ जाता है। इसके इसका इसके कहने इसके पीछे ये रहस्य है, ये कहने का मतलब ये है कि हमारे अंदर जो टॉक्सिन्स वगैरह जमा हो गए हैं, जो सही तरीके से निकल नहीं पा रहे हैं, वो जो गोमूत्र अगर हम लेते हैं, पीते हैं, तो वो धीरे धीरे मतलब हमारे बॉडी से निकलने शुरू हो जाएँगे। और हमारे जैसे पहले मैं बोला, गोमूत्र is the best media of clean the body, blood and mind. हमारे रक्त को शुद्ध करता है, बॉडी को शुद्ध करता है, हमारे mind को शुद्ध करता है। ये आप पिए एक बार और अपना अनुभव ज़रूर हमसे शेयर करें। और और एक बात मैं बताना चाहता हूँ, ये गोमूत्र का अर्क है, इसको आप आ, ये हमारे राउरकेला कामधेनु का सो जो कुचेता का जो प्रोडक्ट है वो राउरकेला हनुमान वाटिका में मिल जाएगा आपको। ये मैं वहीं से लाया हूँ, एक मित्र के लिए वो मंगाए हैं तो इसको लेके आया हूँ। और आप अगर चाहते हैं आपके पास देसी गाय है तो देसी गाय के पहचान में आपको पिछले वीडियो में बता, देसी गाय का पीठ में कूजा रहता है और देसी गाय आ, आ, मतलब उसका गोबर जो है वो जर्सी का क्या, जर्सी का जो गोबर है वो कादो की तरह मतलब कीचड़ की जैसे वो गोबर करती है और देसी गाय का गोबर जो है वो गोल गोल करती है। इस तरह से कई सारे पहचाने हैं देसी गाय के। और उसके गले में जो झालर होता है वो बड़ा होता है देसी गाय का। आ, तो इस तरह से कई सारे पहचान हैं। ऐसे गाय अगर आपके पास हैं, देसी गाय रखे हैं, तो उसका गौमूत्र आप सेवन कर सकते हैं। आ, पीने का मैं तरीका बता दे रहा हूँ, मैं खुद पीता हूँ इसलिए आपको आपको बता रहा हूँ। देसी गाय होनी चाहिए और वो जो गाय जिसका आप गौमूत्र पिएंगे उनको सही टाइम में पा, पानी पिया पीने पीने के लिए देना है, सही टाइम में उनको भोजन करवाना है, उनको एक साफ़ सुथरी जगह में रखना है, मच्छर ना कटे उस तरह का ध्यान रखना है। और वो जो गाय है बच्चा दिया है, जो बछड़ा बछड़ी है वो प्रेग्नेंट नहीं हुई हो और बच्ची जो है बछड़ी वो दूध छोड़ दिया हो, दूध छोड़ा हो और प्रेग्नेंट नहीं हो नहीं हुई हो, इस बीच का पीरियड का जो होता है तो उस बीच के पीरियड के जो गाय है गोवंश है उसका गौमूत्र का सुबह सुबह ऊपर से कलेक्शन कर लेना है। कलेक्शन करने के बाद आप उसको सूती का कपड़ा सूती का कपड़ा लें और आठ परत करके आठ बार लपेट के उसको उस कपड़े में गौमूत्र को छान लें। छानने के बाद आप उसको या तो डायरेक्ट ले सकते हैं, पचास एम एल मिनिमम, पचास एम एल मैक्सिमम ले सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। दस से पंद्रह एम एल, बीस एम एल इतना तक लेना है। आप डायरेक्ट ले सकते हैं या फिर उसमें पानी मिला के ले सकते हैं। और ये आप सुबह अर्ली मॉर्निंग दो घंटे के अंदर आपको लेना है। और दूसरा बात ये है कि आप जब नित्य कर्म वगैरह ख़त्म करने के बाद लेंगे तो बेटर है। नित्य कर्म सुबह का जो होते हैं वो ख़त्म करके आप इसको पहले लें। आपको मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी दे के बोल रहा हूँ, आप वन वीक लेके देखिए, आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका body, blood and mind hundred percent change होंगे। मैं आपसे ये आ, मैं अपना अनुभव से कह रहा हूँ, तो आप ज़रूर इसको लें। जय हिंद, जय भारत, जय गौ माता की जय।